नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस वीडियो कोर्स में दोस्तों आज मैं आपको मिलाने जा रहा हूँ स्री गौरोत रिपाठी जी से सेन्यर सब एडिटर है अमरुजाला हल्दुआनी में और सर इसके साथ संस्थापक अध्यक्स भी है हरपन मौला साहितिक संस्था के इसके साथ साथ सर एक लेखक हैं कवी हैं और सर ने दोस्तों ये देखिए चार पुस्तकें लिखी हैं पहली पुस्तक दो राहे पर जिंदगी एक पुस्तक सर की है आपकी कपूत उसके बाद एक ब्यंगु पन्यास सर ने लिखा हुआ है यह दामोदर्दा नाम से ब्यंगु बुक्स लिखी हैं तो आप इसको बताएंगे कि आपको लिखने से पहले क्या सूचना होता है या बुक्स कैसे बेचें ये आप बताएंगे और अपना experience थोड़ा सर अमारे दर्शकों के साथ आप बिताना चाहेंगे ये बहुत बहुत आभार आपका सबसे पहले कि आपने इतने अच्छे मंज़ पर मुझे आमंतित किया और अपनी बातें रखने का एक मौका दिया जब हम किताब लिखने की बात करते हैं तो मेरा मानना है कि किताबों का संसार काफी ज़्यादा बड़ा है educational किताबें भी लिखी जाती हैं मनवंजग किताबें भी लिखी जाती हैं साहितिक किताबें भी लिखी जाती हैं कोसे रिलेटेट किताबें भी लिखी जाती है। जह हम साहित्त की बात करते हैं, तो साहित्त में मुझे लगता है कि पहले से ज्यादा किताबें लिखना और अपनी बातें जनता तक पहुचाना अब सरल हो गया है। पहले ये होता था कि हम प्रकासकों के आगे पीछा गूंते थे और प्रकासक भी एक साल तक अटकाये रहते थे कि आपकी किताब have भी नहीं है ये करो वो करो तो उसमें ये होता था कि जो मोल लेखक की चीज़ें होती थी जो मेन उसका मन होता था ये हम लिखें हो जिनता तक पहुँचाएं, वो कई बार नहीं पहुंच पाते थी, परकासक की ही मर्जी चलती थी, उसी की दादा गिरी चलती थी, लेकिन आज की समय में मैंने ये देखा है कि लेखग डारेक्ट भी चाहे, तो किताब लिख सकता है, और उससे डारेक्ट अर्निंग भी कर सकता था, पहल से माली जे आपने एक वेंगो पन्यास लिखा तो आपने खुद ही अपने पैसों से अगर उसको छपबा लिया और उसके बाद में फिर एमेजन जैसे यह किंडर वेबसाइड है उसके माध्यम से आप किताबों को आप डारेक्ट बेज सकते हैं दूसरा यह भी है कि बीच बी है तो आपको डारेक्ट जो बेनिफिट होता है जितने भी किताबें बिखती है और डारेक्ट बेनिफिट आपके सीधे आपको मिलता है इसमें बीच कोई रहता नहीं दूसरा यह भी है कि आप अपने भी सोचल मेडिया के माध्यम से आप किताबों को उसके विज्यापन कर सकते हैं कि मैंने ये किताब लिखी है इसमें ये चीजें हैं तो लोग उसमें पढ़ने के लिए आकर्सित होते हैं और आपके किताब की कीमत दो सो रुपए आपकी किताब की कीमत है तो नॉर्मली है उसको अगर आपकी एक हजार तक किताबे बिग जाती है तो आपको घर बै आजिसके आज्गेंने में जो लेख क किताब से लेख कर अपना कमांगा साथ नहीं किसे लिए बहुत बटो अच्छा होना चाहिए. सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद. तो सर जो ये बुक्स आप इतनी बातें करें, तो बुक्स कैसे लिखने की शुरुवात कहां से करें? बहुत अच्छा कोशन आपने पूछा. कई बार लोग ये कहते हैं कि लोग किताबें पढ़तें लेंगां. तो मेरा ये मानना है कि ये लोग वही लोग कहते हैं, जो कई बार ऐसा सोचते हैं कि जो हमने लिखा, वो ही सब कुछ है और उसी को ही सब पढ़ना चाहिए. जो किताबें लिखते हैं, सबसे पहले तो मैं उनको ये टिप्स देना चाहूंगा कि सबसे पहले उनको ये देखना चाहिए कि हम किस पर लिखें कि जनता ज्यादा से ज्यादा उसको पसंद करें तो अभी जैसे हमने देखा कि कई लोग ऐसा करते हैं कि जो छड़भंगर चीज़ें हुई जो मतलब कि इस पर हम लंबा चोड़ा लिख दें और वो जो है लोग पसंद कर लें लेकर ये चीज़ें ऐसी हैं कि छड़भंगर चीज़ें हैं अधिक तर हमने देखा साहिति कि जब हम बात करते हैं तो लंबी कहानियां या उपन्यास हम कह लिए खास्तोर से हास्वेंग उपन्या करते हैं मल्दब एक पाठक के हम मन की इस्तिति अगर महां पर तो एक पाठक चाहता है कि जैसे हम मालोजी ट्रेंड में सफर कर रहे हैं तो वो ट्रेंड में सफर करने के लिए अगर वो कहानी अगर सबसे पहले उसकी प्रात्मिकता रहेगी कि हम कोई कहानी पड़ें तो व मदा लेकों किताब लंबे समय के लिए बयाक्त कर्दों ऑलबे समय के लिए यह लंब समय पारिशाओं कर दाएं मैं वेंग के छेत्र में जाता हूँ अगर इसमें भी उपन्यास लिखूं तो मैं लंबा चल सकता हूँ तो उसका यह बेनिफिट हुआ मुझे कि उसके बाद मैंने दो राहे पर जिंदगी उपन्यास लिखा उस वेंग उपन्यास की जो है अब मेरे खाल से एक ही दो प्रतिय मेरे पास बची हैं बाकि सारी प्रतियां उसकी बिग गई और उसमें राजी सरकार की तरब से मुझे 25,000 रुपय का पुरुसकार भी मिला तो यह गुरुजनों का मुझे आसिरवाद मिला अगर वो नहीं मुझे बताते तो मैं इसी तरीके से वेंग संक्रे लिखता रहता अर कुछ लोग पढते कुछ लोग नहीं पढते उसके बाद मुझे लगा कि वेंग उपन्यास में अच्छा कर सकता हूं फिर मैंने एक कपूत जो पूरा ही मतलब हाज उपन्यास है उसको मैंने लिखा तो हाज से जो कपूत उपन्यास रहा वो कुछ पहड़ी छेत को किया और एक राजकी प्रात्मी विद्याले हल्दू पोख्रा है उसमें बच्चों ने इस पर एक छोटा जो पाट था उसका नाटक भी उसके बाद में फिर वो किताब की जहिर सी बात है रीडर्शिप बढ़ गई थी तो उसके बाद लोगों ने किताब को लिया तो इस किता आपिडुमेर उसका अच्छा रिस्पॉंस आ रहा है बहुत बढ़ी हा रिस्पॉंस आ तो मैं यही जो नय लेखक हैं जो लिखना चाहते हैं तो पहले तो वह अपने आपको पहचाने कि मैं कि सेत्र में अच्छा लिख सकता हूं, आप कुछ लोग होते हैं वो सोध पर अच्छा लिख सकते हैं, तो आधिक तर ऐसा भी होता है कि जैसे कुछ बड़े प्रकासक हैं, वो टॉपिक भी देते हैं, जैसे मालीजे उन्होंने कोई टॉपिक दिया, अभी एक हरिद्वार के दो लड़के थे, उन्होंने क्या किया, जो गंगा गौमुक से निकलती है, और बंगाल की खाड़ी में जाके गिरती है, तो उन्होंने जहां जहां तक गंगा निकलती है, जहां जहां पर जाती है, कैसे कैसे वहां पर उसकी पूजा होती है, क्या क्य दिद्ध है उसके वह वो होते हैं तो एक उनहों ने अच्छा उसपे सोध करते हुए हाजवें भी था उसमें यात्रा संस्मान भी था एक अच्छा एक पण्यास जैसा उन्होंने बनाया और वो सबसे ज्यादा लिका penguon टाइम जॉब भी है आपका तो बहुत ही मैं तो लोगों को प्रसाइद करूंगा कि आप इस फिल्ड में ज़रूर जाएं अगर आपने है क्वाल्टी आपका बहुत-बहुत धन्यवाद सर्थ